हाँ जी दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? भाई देखिए, बहुत सारे स्टूडेंट्स का हमारे चैनल पे ये कमेंट आ रहा था कि सर मेरा booklet नंबर खो गया है, अब मैं अपना score card कैसे देखूं, अपना ऑफिशियल आंसर की कैसे चेक करूं। और, और भी बहुत सारे स्टूडेंट्स का ये कमेंट आ रहा था कि सर मैं अपना score card नहीं देख पा रहा हूँ, सर्वर एरर बार बार लिख दे रहा है। तो उन सारी चीज़ों की कंप्लीट डिटेल्स मैं आज इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ कि ऐसा आपको क्यों आ रहा है, क्यों सर्वर एरर लिख रहा है एंड किस टाइम में अगर आप रिजल्ट को चेक करेंगे यानी कि आंसर की को चेक करेंगे तो आपका score card देखने को मिल जाएगा। एंड अगर आपका booklet नंबर खो चुका है तो आपको क्या करना चाहिए, इन सारी चीज़ों की कंप्लीट डिटेल्स इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो बने रहिए इस वीडियो के साथ। एंड इससे पहले दोस्त, ये वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल होगी तो ये आप अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि इस वीडियो से उनकी भी कुछ हेल्प हो पाए। चलिए दोस्त, अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं उन स्टूडेंट्स की जिनका booklet नंबर खो चुका है यानी कि गुम हो चुका है। वो क्या करेंगे दोस्त, पहले तो मैं ये बता दूं कि ये आपका रिज़ल्ट नहीं घोषित हुआ है, या अभी आपका score card जारी हुआ है। Score card मीन्स क्या है, इसको मैं पहले भी क्लेरिफाई कर चुका हूं, लेकिन शॉर्ट टाइम में मैं इसको थोड़ा डिटेल्स कर दूं। देखिए, जितना 400 में से जितने नंबर आपके आए हैं वो score card के रूप में रिजल्ट से पहले आपको बता दिया जाता है एंड उसके नीचे आपको आंसर की बता दिया जाता है कि ये प्रश्न का ये ऑप्शन आपने टिक किया है और सही आंसर ये है। ठीक है, तो अगर आपको कोई क्वेश्चन में डाउट होता है उसमें कि नहीं, मान लीजिए 5 नंबर क्वेश्चन में आपने बी आंसर टिक किया और उसमें सही आंसर ए होगा, लेकिन आपको लगता है कि ये गलत बता रहा है, बी आंसर ही मेरा सही है, तो आप उसको रिस्पॉन्स कर सकते हैं, यानी कि एक बार और अप्लाई कर सकते हैं कि ये वाला ही हमारा आंसर सही है। फिर वो चेक होगा तो आपको उसका भी नंबर मिल सकता है। ठीक है, अगर आप सही हैं तो। ठीक है, तो इसीलिए score card जारी होता है ताकि आप उसमें करेक्शन करा सकें। तो अगर आपका booklet नंबर खो चुका है तो आप अपना score card कभी भी नहीं देख पाएंगे। आपको क्या करना होगा कि रिज़ल्ट का वेट करना होगा। रिज़ल्ट जब आएगा आपका 20 जून को, इस बार यानी कि 2019 में आपको 20 जून को यूपी पॉलिटेक्निक का रिज़ल्ट जो है वो अनाउंस्ड किया जाएगा। तो केवल व केवल आप रिज़ल्ट देख पाएंगे, आप करेक्शन नहीं करा पाएंगे, क्योंकि score card के लिए आपको booklet नंबर होना अति आवश्यक है। इसीलिए मैं आपसे बार-बार ये कह रहा था कि आप अपने सभी डॉक्यूमेंट्स की फ़ोटो क्लिक करके ड्राइव या फिर कहीं और भी अपने सेव कर सकते हैं जहां से वो फ़ोटोज़ डिलीट ना हो, ताकि आपका अगर कोई भी डॉक्यूमेंट मिस होता है तो उस उनकी रोल नंबर या फिर उनकी डिटेल्स आप फिर से देख पाएँ। ठीक है, अभी अगर आपने नहीं किया है ये सारा काम, तुरंत जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं आपके, चाहे वो इंटरमीडिएट का रिज़ल्ट हो गया, हाई स्कूल का रिज़ल्ट हो गया, एडमिट कार्ड हो गया, या फिर जो भी है आपका डॉक्यूमेंट, सबकी फ़ोटो क्लिक कीजिए एंड तुरंत अभी पीडीएफ बना के उसको ड्राइव में सेव कीजिए या फिर ऐसे ही फ़ोटो को सेव कीजिए, ताकि अगर आप इसी तरीके की लापरवाही करेंगे तो काउंसलिंग में आपको बहुत बड़ी दिक्कत की सामना करनी पड़ेगी। होता क्या है कि जब आप एडमिशन कराने जाते हैं तो वहाँ के टीचर्स आपको इतना ज़्यादा जो परेशान करेंगे, अगर एक डॉक्यूमेंट नहीं होगा तो कितने भी दूर आप एडमिशन लेने गए हैं फिर से वो रिटर्न करते हैं आपको घर, कहते हैं जाके आप अपना डॉक्यूमेंट लेके आइए तभी आपका एडमिशन यहाँ संभव हो पाएगा। तो ऐसे में इन सारी चीज़ों को लेकर आपको सतर्क होना है, सभी डॉक्यूमेंट्स को साथ लेना है। अभी आपका booklet number खो चुका है, कोई बात नहीं, आपको 20 जून को रिज़ल्ट आ जाएगा। 20 जून को आप रिज़ल्ट एडमिट कार्ड पे जो रोल नंबर लिखा है वो और डेट ऑफ बर्थ, जो आपका डेट ऑफ बर्थ है उसको फिल करके रिज़ल्ट देख पाएंगे। रिज़ल्ट, ऑफिशियल रिज़ल्ट देखने के लिए booklet number की कोई आवश्यकता नहीं होती है, ठीक है। तो ये हुआ कि booklet number अगर आपका खो गया है तो आप क्या करें, तो इसकी सॉल्यूशन मैंने बता दिया। अब कुछ स्टूडेंट्स का ये कमेंट आ रहा था कि क्या आप अपना स्कोर नहीं देख पा रहे, यानी कि सर मैं अपना score card नहीं देख पा रहा हूँ, मैं क्या करूँ, ठीक है। तो कई बार ये होता है, मैंने भी कुछ स्टूडेंट से कहा था तो उन्होंने अपना रोल नंबर और booklet number कमेंट किया था, मैंने चेक किया तो उस पर सर्वर एरर दिखा रहा है। होता क्या है कि इतनी ज़्यादा वेबसाइट जो है वो बिज़ी हो जाती है ना कि सर्वर एरर दिखाने लगता है। इससे आप जो है वो दिन भर में चार बार या पांच बार चेक कर सकते हैं। उस टाइम में चेक कीजिए जिस टाइम ट्रैफिक ना हो, यानी कि रात के समय ज़्यादा चेक कीजिए, कभी-कभी आपका खुल जाता है और जब आपका ओपन हो जाएगा तो आप स्क्रीनशॉट लेके उसको सेव कर सकते हैं, ठीक है। तो ट्राई करते रहिए, जब आपका ओपन हो जाएगा तो आप स्कोर देख पाएंगे, नहीं तो बीस जून को आपको रिज़ल्ट तो आ ही रहा है, ठीक है। तो I hope आपको ये दोनों चीज़ें समझ में आई होंगी। सबसे इम्पोर्टेंट इस वीडियो को बनाने का मकसद यही था कि अभी भी जितने आपके पास डॉक्यूमेंट्स हैं सबके फ़ोटो क्लिक करके और आप अपने कहीं अच्छे सेफ जगह पे उसको सेव कर लीजिए ताकि काउंसलिंग में कोई दिक्कत ना हो। और भी अच्छी अच्छी और इंफॉर्मेशनल वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे मैं आपको पहले ही अवेयर करता रहूँगा कि आपको कौन सी गलती नहीं करनी चाहिए ड्यूरिंग काउंसलिंग, ताकि आपका एडमिशन में कोई भी दिक्कत ना हो पाए, क्योंकि बहुत ज़्यादा दिक्कत की सामना करनी पड़ती है जो काउंसलिंग के दौरान, और कई स्टूडेंट्स की डॉक्यूमेंट की वजह से ही एडमिशन रुक जाती है और वहाँ पे उनका एडमिशन होने वाला होता है, सारा काम फिट रहता है, बट डॉक्यूमेंट्स की वजह से उनका एडमिशन नहीं हो पाता है। तो इन सब चीज़ों को लेके अवेयर रहिए और मैं आपको हमेशा हेल्प करता रहूँगा इसी चैनल के माध्यम से। सो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड अपने फ्रेंड्स में भी इस चैनल के बारे में जानकारी दीजिए। धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।